नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 current affairs में और आज हम 24 मई 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने साइबर सुरक्षा नाम से तीन हैंडबुक जारी की हैं? इसका सही आंसर है option A, ministry of HRD, human resource development. अब हम इसके बारे में जानते हैं। जो साइबर सेफ्टी जो बुक है पहली, वो क्या हुआ है, वो क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक के बच्चों को साइबर सिक्योरिटी के बारे में अवेयरनेस देगी। और जो सेकंड बुक है वो, ये बुक जो है वो प्रिंसिपल्स के लिए है, जिसमें जितने भी बोर्ड्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि बोर्ड्स के क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। और जो तीसरी बुक्स है वो हमें 21वीं सेंचुरी की स्किल्स के बारे में बताई जाएगी और बच्चों को मोटिवेट करेगी कि उनको वह अपनी डेली लाइफ में कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई ट्रीटीज से बाहर निकलने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यूएसए, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब जानते हैं उसने ऐसा क्यों किया, क्योंकि आ, अभी अभी आपको बताया भी था मैंने कि ट्रंप ने, ट्रंप का जो प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन, उसने बोला है कि ओपन स्काई से वो बाहर निकल जाएंगे। और अब हम थोड़ा सा जानते हैं कि ओपन स्काई होता क्या है। ओपन स्काई जो है वो 34 कंट्रीज़ हैं इसके अंदर, और इसमें क्या होता है, जो ये जो कंट्री हैं आपस में एक दूसरे की कंट्री में अनआर्म्ड बिना हथियार के सर्विलांस फ्लाइट्स कर सकती हैं। और जो भी जो भी सर्विलांस फ्लाइट्स है, जो भी पिक्चर्स वगैरह ली जाएंगी वो एक दूसरे के साथ शेयर भी करेंगी, ठीक है। और ये जो जो ट्रीटी है ये साइन हुई थी 1992 में, लेकिन जो इफेक्ट में आई थी ये 2002 में। और अभी हाल ही में किर्गिस्तान ने इसको साइन किया था, लेकिन अभी तक रेटिफाई नहीं किया है। और आप याद रखिए इंडिया इसका मेंबर नहीं है। अब अभी मैंने आपको बताया था कि यूएसए ने डिसाइड किया है कि वो इस ट्रीटी से बाहर निकल जाएगा। तो रीज़न उसने क्या बताया, उसने रीज़न बताया कि जो रशिया है वो इस ट्रीटी का उल्लंघन कर रहा है। रशिया क्या कर रहा है, अपने कुछ प्लेसेस में जो अनआर्म्ड सर्विलांस फ्लाइट्स को प्रतिबंधित कर दिया है कि मतलब वहाँ पे कोई भी फ्लाइट्स जो हैं वो उड़ा नहीं सकते हैं, ठीक है, इसलिए प्रतिबंधित कर दिया। इसलिए यूएसए ने बोला है कि जब रशिया इसका उल्लंघन कर रहा है इस ट्रीटी का, तो मैं इस ट्रीटी से बाहर निकल जाऊंगा। अगला क्वेश्चन, विश्व बैंक द्वारा 100 विकासशील देशों को कितने बिलियन यूएस डॉलर की मदद की घोषणा की गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 160 बिलियन यूएस डॉलर। अब जो वर्ल्ड बैंक ने अनाउंस किया है कि वो 100 डेवलपिंग कंट्रीज़ को 160 बिलियन यूएस डॉलर की मदद देगा, जो कि कोरोना वायरस की वजह से देगा, ठीक है, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से उसने बोला है कि बहुत ही ज़्यादा लोग एक्सट्रीम पॉवर्टी में चले गए हैं, जैसे कि 60 मिलियन। और ये जो पैसे दिए जाएंगे ये 15 मंथ के टाइम ऑफ पीरियड्स में दिए जाएंगे।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण ने किस संस्था के साथ जैव विविधता संरक्षण इंटर्नशिप कार्यक्रम शुरू किया है? आप इस क्वेश्चन को इंग्लिश में भी देख सकते हैं। With which organisation National Biodiversity Authority has launched the biodiversity संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम? इसका सही आंसर है option C UNDP, United Nation Development Programme. अब इसकी जो इनिशिएटिव्स वगैरह हैं उनके बारे में जानते हैं, जो इसका प्रोग्राम है उसके बारे में। जो हमारे जो मिनिस्टर हैं, एनवायरनमेंट मिनिस्टर जावड़ेकर ने लॉन्च किए हैं पांच की इनिशिएटिव, ठीक है, ताकि बायोडाइवर्सिटी को बचाया जा सके उसके लिए। अब जैसे आप देखते हैं कुछ इनिशिएटिव्स के बारे में, जो पहला था बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम। इसमें क्या होगा कि एक कंपटीशन एग्जाम होगा जिसमें 20 स्टूडेंट को लिया जाएगा जो जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट होंगे और जिनको बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा इच्छुक होंगे वो कंजर्वेशन, बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन में काम करने के लिए। दूसरा जो कैंपेन है, एक कैंपेन स्टार्ट किया गया था not all animal migrant by choice. इसमें क्या है कि जितने भी एनिमल्स होते हैं वो खुद की चॉइस से माइग्रेंट नहीं करते हैं, लेकिन कुछ हालात ऐसे हो जाते हैं कि डेंजर्स लेके या फिर कोई भी चीज़ वहाँ पर कोई वायरस फैल गया, इसकी वजह से माइग्रेंट होते हैं। उसके बारे में ये है ये वाला कैंपेन जो कि स्टार्ट किया गया है wild life crime control bureau और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। और जो तीसरा है, इसमें एक वेबिनार सीरीज होगी बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन को लेके, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए खदूल पहल समाचार में है, यह किस राज्य से संबंधित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मणिपुर। अब इस थोड़ा सा खदूल पहल के बारे में जानते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी जनरल के द्वारा जो खदूल है, मणिपुर की खदुल पहल को कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए शीर्ष टॉप टेन ग्लोबल पहलों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, मतलब लिस्टेड किया गया है। अब हम खुदुल के बारे में जानते हैं। जो खुदुल है ये हमारी एक फंडेड इनिशिएटिव है जो कि या अल का है, या हल या अल, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक एनजीओ है, ठीक है, ये काम करती है, जैसे कि इसने एलजीबीटी कम्युनिटी के लिए काम किया है, जो पीपल जो एचआईवी से पीड़ित हैं उनके लिए, और जो हमारे डेली वेज अर्नर्स होते हैं और चिल्ड्रंस के लिए काम करती है। मतलब ये इंश्योर करती है कि उनको फूड मिल रहा है, हेल्थ की हेल्थ की जो अपनी सर्विसेज होती हैं वो प्रोवाइड करना, और उनके स्वास्थ्य और और हाइजीनिक से संबंधित चीज़ों को इंश्योर करती है कि ये चीज़ें प्रॉपर उनके पास हैं या प्रोवाइड कराई जाए। और यही एक एनजीओ थी जिसने फर्स्ट ट्रांसजेंडर फुटबॉल टीम भी क्रिएट की थी, मतलब बनाई थी। और आप इसको न्यूज़ में समझ गए होंगे कि क्यों है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन में जो इसकी मणिपुर की जो खुदुल इनिशिएटिव है इसको टॉप टेन ग्लोबल इनिशिएटिव इनिशिएटिव्स में लिस्टेड किया गया है।
हाल ही में डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान समाचार में है, यह कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह असम में स्थित है। एक्चुअली न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ministry of environment forest and climate change ने ऑयल इंडिया को इस डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क में, लेकिन डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क के बाहर ड्रिल ड्रिल करने के लिए अप्रूवमेंट दे दी है। मतलब कि जो ऑयल इंडिया जो है वो डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क के बाहर की साइड ड्रिल कर सकता है। अब हम थोड़ा सा इस पार्क के बारे में जानते हैं। जो डिब्रू सैखोवा है वो एक नेशनल पार्क भी है और एक बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व भी है। अब हम इसकी लोकेशन के बारे में देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये साउथ में रिवर जो ब्रह्मपुत्रा के ये साउथ में है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि असम के ये ईस्ट में है और जो इसके ऊपर ब्रह्मपुत्र और लोहित रिवर है और नीचे इसके यहाँ पे अभी डिब्रू डिब्रू रिवर है इसके साउथ में। आप इसे याद भी रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, किस शहर के नगर निगम ने कोविड नाइन्टीन वॉर रूम की स्थापना की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अजमेर। अजमेर की जो म्यूनसिपैलिटी है, नगर निगम जो है वहाँ का, उसने क्या करा है, कोविड नाइन्टीन वॉर रूम को स्टार्ट किया है। मतलब ये वॉर रूम क्या करेगा, ये लोगों में अवेयरनेस फैलाएगा कोविड नाइन्टीन के बारे में और लोगों को अवेयर करेगा। जो डब्ल्यू एच ओ और एम एच ए की जितनी भी गाइडलाइंस है उसके बारे में बताएगा लोगों को कि मतलब फिजिकल कॉन्टैक्ट्स, मतलब थोड़ा सा फिजिकल डिस्टेंस बना के रखें। अगर आपको लग रहा है कि अगर आपकी फील आप अच्छा नहीं कर रहे हैं तो आप अपने घर में रहिए, अगर आपको फीवर है या फिर मास्क लगा के बाहर निकलिए, इन सारी प्रिकॉशंस के बारे में लोगों को अवेयर करेगी। अगला क्वेश्चन, किस दिन को विश्व कछुआ दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी तेईस मई। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मनाया जाता है तेईस मई को वर्ल्ड टर्टल डे, ये मनाया जाता है तेईस मई को। इसका मतलब मेन पर्पस है इसे बनाने का कि टर्टल और टॉर्टाइज के हैबिटेट्स के बारे में लोगों को अवेयर करना। और ये दो हज़ार दो से मनाया जा रहा है अमेरिका, और ये फर्स्ट बार जब मनाया गया था दो हज़ार, दो हज़ार में, तभी अमेरिकन टॉर्टोइज रेस्क्यू, ये एक एनजीओ है, इसके द्वारा मनाया गया था। अगला क्वेश्चन, विश्व में पीपीई के विनिर्माण में भारत का रैंक क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, जो इंडिया की रैंक है ना पीपीई में वो सेकंड है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं जो चाइना है ये टॉप में है और जो इंडिया है वो सेकंड नंबर पे है। जो पीपी मतलब होता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के मैन्युफैक्चरिंग में। और हम जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो होते हैं जैसे shoe cover, gloves, eye shield, mask और गाउन। ठीक है, इन सबको मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग करने में इंडिया की जो रैंक है वो सेकंड है।
और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने समग्र शिक्षा शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया है। इसका सही आंसर है option B Jammu and Kashmir. और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की कितनी सेवाएं उमंग एप्लीकेशन में डाली गई हैं? और आप सभी इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.